नमस्कार दोस्तों, मैं अनुज कुमार आपके अपने YouTube channel JAGRAV ACADEMY पर स्वागत करता हूं। और जितने भी हमारे नए साथी जुड़ रहे हैं पहली बार, तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको Top Ten current affairs से जुड़े हुए सारे वीडियो सेशंस के अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों, सेशन शुरू करने से पहले आज एक नज़र डालते हैं आज के कोट पर। Quote of the day, put your heart, mind and soul into even your smallest acts, this is the secret of success. तो दोस्तों, कहने का तात्पर्य यह है, अगर आप कोई भी छोटे से छोटा कार्य करें तो पूरे दिल, दिमाग और अपनी अंतरात्मा उसमें डाल दें, यानी कि पूरा मन लगाकर उस कार्य को करें, निश्चित ही सफलता आपको मिलेगी। तो दोस्तों, इसी मोटिवेशन के साथ आज के Top Ten current affairs का ये वीडियो सेशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, कोविड नाइन्टीन रोगियों को भोजन और दवा परोसने के लिए किस संस्था द्वारा वार्ड बोट विकसित किया गया है? हमारे पास ऑप्शंस हैं IIT Delhi, B IIT Mumbai, C IIT Ropar और डी आईआईटी मद्रास। तो दोस्तों, इसका सही आंसर होगा option C IIT Ropar. IIT Ropar Punjab के द्वारा कोविड नाइन्टीन रोगियों को, जो पेशेंट हैं, उनको भोजन और दवा परोसने के लिए वार्ड बोट एक रोबोट तैयार किया गया है। दोस्तों, इससे पहले ऐसी ही पहल झारखंड सरकार द्वारा शुरू की गई थी। उनके द्वारा भी एक इस तरीके का रोबोट बनाया गया था जो पेशेंट्स को दवाई और खाना परोसने के लिए कार्य पर लगाया गया था। दोस्तों, उसका नाम था कोबोट रोबोटिक्स। आपको याद आ गया होगा, पिछली वीडियोस में हमने आपको बताया था कोबोट रोबोटिक्स जो झारखंड सरकार द्वारा पेशेंट्स को, जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स थे, उनको मेडिसिन और खाना परोसने के लिए कार्य में लाया गया था। तो इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं उन पर। दोस्तों, बात करें इस वार्डबोट रोबोट की, तो ये रिमोटली कंट्रोल किया जा सकता है और दोस्तों ये मेडिसिन्स और फूड को डिलीवर कर देगा नॉन पाथ के ज़रिए। जितने भी हमारे उसमें बेड्स होंगे वहाँ पर जितने भी पेशेंट्स हैं उनको ये खाना और दवाई दे सकता है। दोस्तों, इसके अलावा ये अपने आप को भी जब वहाँ से वापस आएगा डिलीवरी करने के बाद, तो अपने आप को भी सैनिटाइज कर सकता है और दोस्तों दीवारों को भी सैनिटाइज कर सकता है। बात करते हैं डायरेक्टर ऑफ रोपड़ आईआईटी की, तो वो हैं सरित कुमार दास। इसकी स्थापना हुई थी 2008 में। पंजाब की बात करें दोस्तों, तो इस वक्त पंजाब के सीएम हैं अमरिंदर सिंह। गवर्नर की बात करें वीपी सिंह बदनौर हैं। कैपिटल है चंडीगढ़ और इसकी पंजाब की स्थापना हुई थी 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में। दोस्तों, इसी के साथ ही 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा भी इससे अलग हुआ था।
तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू, कौन सा राज्य भारत में सेवन थ्री सिक्स एट यानी सात हज़ार तीन सौ अड़सठ सामुदायिक रसोई और सामुदायिक आश्रय को जियो टैग करने वाला पहला राज्य बन गया है, जो एक दिन में बारह लाख खाद्य पैकेट का उत्पादन करता है? तो दोस्तों हमारे पास ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने जितने भी ये सामुदायिक रसोई हैं और सामुदायिक आश्रय हैं, इनको खाना के पैकेट के कार्य में लगाया हुआ है। और दोस्तों उनको जियो टैग कर दिया है किसके साथ मिलकर? गूगल के साथ मिलकर, ताकि जितने भी नीडी पर्सन्स हैं या ज़रूरतमंद पर्सन हैं उनको आसानी से इन जगह का पता चल सके और खाने की आपूर्ति सुनिश्चित की जा सके। तो इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। बात करें कम्युनिटी किचन्स की, तो दोस्तों ये राज्य के पिछहत्तर जिलों में प्रत्येक ज़िले में इनका संचालन किया जा रहा है। और इससे पहले बात करें 25 मार्च तक, तो इनके द्वारा दो करोड़ फूड पैकेट्स भी डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं। और इन कम्युनिटी किचन्स की बात करें दोस्तों, इनमें से छः सौ अड़सठ एन जी ओज और रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस द्वारा चलाए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के सीएम की बात करें दोस्तों, आदित्यनाथ योगी जी हैं, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी 24 जनवरी 1950 में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री, चीनी भाषा दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास ए 18 अप्रैल, बी 19 अप्रैल, सी 20 अप्रैल और डी 21 अप्रैल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 20 अप्रैल। 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं 18 अप्रैल की। तो 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस मनाया गया, जिसकी थीम थी शेयर्ड कल्चर और shared heritage and shared responsibility. तो दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं 19 अप्रैल की। तो दोस्तों 19 अप्रैल अप्रैल को नेशनल गार्लिक डे मनाया जाता है, नेशनल गार्लिक डे। और 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया जाता है। और बात करें 21 अप्रैल की, तो 21 अप्रैल को नेशनल सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है, नेशनल सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इससे जुड़े हुए, तो एक नज़र डाल लेते हैं उन पर।
दोस्तों बात करते हैं चाइनीज़ लैंग्वेज डे की, तो 20 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और दोस्तों इसमें इनकी चाइनीज़ लिटरेचर, पोइट्री और लैंग्वेज का जो वर्ल्ड कल्चर में यानी कि विश्व संस्कृति में इसका क्या योगदान है, इसके लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। बात करते हैं दोस्तों यूनाइटेड नेशंस की, तो यूनाइटेड नेशंस की अगर हम ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करें तो छः लैंग्वेजेस आती हैं, जिनमें Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश। तो दोस्तों अगर बात करें इससे पहले तो चाइनीज़ लैंग्वेज डे पहली बार सेलिब्रेट किया गया था 12 नवंबर 2010 और 2011 से इसको मूव कर दिया गया और ये 20 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाने लगा। अब बात करते हैं इससे रिलेटेड कि किसके नाम पर इसको मनाया जाता है या किसके सम्मान में इसको मनाया जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि कंगी जी, जिनके सम्मान में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, उन्होंने ही पहली बार इसका आविष्कार किया था, इन्वेंटेड बाय कंगी जी, और उन्हीं के सम्मान में चाइनीज़ लैंग्वेज डे 20 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number four, shuttling to the top पुस्तक किस बैडमिंटन खिलाड़ी पर लिखी गई है? हमारे पास ऑप्शंस हैं A PV Sindhu, B Saina Nehwal, C Srikanth Kidambi और डी ज्वाला गुट्टा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option A PV Sindhu. PV Sindhu के जीवन पर ही ये शटलिंग टू द टॉप पुस्तक लिखी गई है। इसमें इनके शुरुआती दौर से लेकर एक अच्छे खिलाड़ी बनने तक यानी कि कामयाब होने तक के बारे में चर्चा की गई है। इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उन पर एक नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं shuttling to the top, the story of PV Sindhu. इस बुक को लिखा गया है वी कृष्णस्वामी के द्वारा और ये एक वुमेन की, वुमेन एथलीट की संघर्ष को दर्शाती है जिन्होंने सिल्वर ओलंप सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक्स में। और इसको पब्लिश किया गया है हार्पर कॉलिन्स पब्लिशर्स के द्वारा। और दोस्तों ये पहली ऐसी महिला एथलीट हैं जिनका फोर्ब्स की टॉप टेन हाईएस्ट पेड में इनका नाम आता है। तो दोस्तों इनके बारे में कुछ और भी बातें हैं, जैसे इन्होंने 2019 में वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती थी, वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती थी। 2018 की बात करें, 2018 में भी ये सिल्वर मेडल जीती थी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में।
और इसके अलावा इन्होंने ओलंपिक गेम्स में 2016 में सिल्वर मेडल जीता था। और इसी के साथ ही बात करते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स की, तो इन्होंने वुमेन सिंगल में भी सिल्वर मेडल जीता था। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में ऑस्कर विजेता जीन डिच का निधन हो गया, वह डैश से संबंधित थे। ऑप्शन है हमारे पास A journalism, B production and direction, option C business industry और डी पॉलिटी। तो दोस्तों ये प्रोडक्शन और डायरेक्शन से संबंधित थे, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर होगा। इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। बात करें जीन डिच की, तो ये पचानवे वर्ष के थे, इनकी डेथ हुई है अभी रिसेंट में। और दोस्तों ये American Oscar winner, animator, film director और प्रोड्यूसर थे। इनकी एक फिल्म थी मुनरो, जिसने ऑस्कर अवार्ड जीता था बेस्ट एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म में 1960 में। इसी के साथ ही इनको दो बार अवार्ड के लिए नॉमिनेट भी किया गया था, उन्नीस सौ चौंसठ में वाइट न्यूडनिक और how to award friendship के लिए। बात करें दोस्तों इसके अलावा तो इन्होंने टॉम टेरिफिक सीरीज भी डायरेक्ट की थी और इसके साथ साथ इन्होंने तेरह एपिसोड जो बहुत ही जाना माना टॉम एंड जेरी उसके एपिसोड को डायरेक्ट किया था और इसी के साथ पॉपले द सेलर सीरीज का भी डायरेक्शन इन्होंने किया था। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बग स्निफर किस संस्थान द्वारा बैक्टीरिया का तेजी से पता लगाने के लिए विकसित किया गया है? हमारे पास ऑप्शंस हैं A I C M R, B A R I, C I N S T और डी सेंस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option B A R I. Agharkar research institute द्वारा बग स्निफर एक सेंसर है जिससे बैक्टीरिया का तेज़ी के साथ पता लगाया जा सकता है। तो दोस्तों इसी से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। बात करते हैं ए आर आई की, अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो ये पुणे बेस्ड एक इंस्टीट्यूट है जिसने बग स्निफर एक बायो सेंसर डेवलप किया है जो बैक्टीरिया को डिटेक्ट कर सकता है। इसकी इफिशियंसी इस बात से पता चलती है, अगर एक एम एम के सैंपल साइज का ये टेन बैक्टीरियल सेल्स को डिटेक्ट कर सकता है, वो भी सिर्फ तीस मिनट में। और बात करते हैं दोस्तों ये कौन-कौन से बैक्टीरिया के लिए प्रभावी है, तो एस्केरिकिया कोली और साल्मोनेला टाइफीमुरियम, जिनके द्वारा निमोनिया, डायरिया, फीवर इस तरीके के बीमारियां हो जाती हैं, तो ये इन बैक्टीरिया का आसानी से पता कर सकता है।
इसी के साथ ही इसको बनाने में जो इस्तेमाल किया गया है सिंथेटिक पेप्टिटाइड्स, मैग्नेटिक नैनोपार्टिकल्स और क्वांटम डॉट्स, जिनकी जिनकी सहायता से बैक्टीरिया को प्रेजेंस को यानी बैक्टीरिया का पता लगाया जा सकता है। और ये कॉस्ट और इफ़ेक्टिव तरीका है जिसके द्वारा पानी और जो खाने में पैदा होने वाले बैक्टीरिया हैं उनका आसानी से पता लगाया जा सकता है। बात करते हैं अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट की। इसकी स्थापना हुई थी 1946 में, पुणे महाराष्ट्र में ये स्थापित है। और अगर इनकी बात करें फाउंडर की तो शंकर पुरुषोत्तम अगरकर के द्वारा इसको स्थापित किया गया था। और फिलहाल में इसके डायरेक्टर हैं डॉक्टर किशोर एम पणिक्कर। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number seven, rating agency Fitch ने भारतीय सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर डैश प्रतिशत का अनुमान लगाया है। हमारे पास ऑप्शंस हैं ए दो प्रतिशत, बी एक दशमलव आठ प्रतिशत, सी एक दशमलव पाँच प्रतिशत और डी दो दशमलव तीन प्रतिशत। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा एक दशमलव आठ प्रतिशत। Option B is the correct one answer. और इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। बात करें रेटिंग एजेंसी फिच की तो ये जीडीपी वगैरह और इकोनॉमिक ग्रोथ जो डिफरेंट इकोनॉमी कंट्रीज हैं उनके बारे में बताती है या उनका प्रिडिक्ट करती है कि क्या किस फाइनेंशियल ईयर के लिए किस देश की जीडीपी रेट क्या रहेगी, ग्रोथ रेट क्या रहेगी। तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। अभी फ़िलहाल फिच सॉल्यूशन ने मंडे को जो अपना इकोनॉमिक ग्रोथ रेट था जो उन्होंने फोरकास्ट किया था फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के लिए, उसको चार दशमलव छः प्रतिशत प्रतिशत से घटाकर एक दशमलव आठ प्रतिशत कर दिया है। दोस्तों ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बहुत ही लार्ज स्केल पर लॉस हो रहा है इनकम का। इस वजह से इन्होंने 2020 और 2021 फाइनेंशियल ईयर के लिए जीडीपी को एक दशमलव आठ प्रतिशत के ग्रोथ रेट पर कर दिया है। बात करें अपने अपोनेंट की तो दोस्तों चाइना की बात करते हैं। उन्होंने 2020 के लिए इनकी जीडीपी को फोरकास्ट किया है यानी अनुमान लगाया है एक दशमलव एक प्रतिशत, दो दशमलव छः से घटाकर इन्होंने अब इसका एक दशमलव एक प्रतिशत कर दिया है। और ये बहुत ही ज़्यादा ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक की तरफ से देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा बिगड़े हुए हालात हैं। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट, IUCN ने थाईलैंड के लीदरबैक समुद्री कछुओं को डैश प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध किया है। हमारे पास ऑप्शंस हैं A endangered, B vulnerable, C extinct और डी क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option A endangered.
आईयूसीएन ने थाईलैंड के जो लेदरबैक समुद्री कछुए हैं उनको एंडेंजर्ड कैटेगरी में सूचीबद्ध किया है, यानी एंडेंजर्ड कैटेगरी में उनको रखा है। दोस्तों इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। अब ये चर्चाओं में क्यों हैं लेदरबैक समुद्री कछुए, तो दोस्तों जानते हैं अभी थोड़ी सी डिटेल्स। दोस्तों बात करते हैं लेदरबैक सी टर्टल्स की, तो ये थाईलैंड की बीचेस पर देखे गए हैं और दोस्तों इस बार इनकी हाईएस्ट नंबर है वहाँ पर अपने घोंसले बनाने का पिछले दो दशकों में। अगर फुकेट मैरीन बायोलॉजिकल सेंटर की रिपोर्ट माने तो more numbers of turtle nests were found this year, इस साल सबसे ज़्यादा वहाँ पर इन टर्टल्स के नेस्ट पाए गए हैं। दोस्तों अगर इन टर्टल्स की बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क पर हैं, यानी कि इनको बहुत ज़्यादा फिशिंग गियर के द्वारा और ह्यूमन डिस्टर्बिंग के द्वारा इनकी डेथ हो जाती है। लेदरबैक्स जो टर्टल्स होते हैं ये मोस्ट जाइंट सी टर्टल्स हैं, यानी सबसे बड़े सी टर्टल्स हैं और इनको अपने एग को यानी अपने अंडों को डार्क और क्वाइट एरियाज में रखना पसंद है। अब बात करें International Union for Conservation of Nature की, तो इन्होंने थाईलैंड की इस स्पीसीज को एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है और ये ग्लोबली बहुत ही कम पाए जाते हैं, यानी वल्नरेबल हैं। बात करते हैं आईयूसीएन की, International Union for Conservation of Nature, तो दोस्तों ये नेचर से संबंधित और कंजर्वेशन का कार्य करती है, चाहे वो किसी भी प्रजाति से संबंधित हो। इनके सीईओ हैं ग्रेथल एग्यूलर और हेडक्वार्टर्स की बात करें वो ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है। इसकी स्थापना हुई थी 5 अक्टूबर 1948 में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number nine, corona virus पर शोध करने और वैक्सीन विकसित करने के लिए उच्च स्तरीय टास्क फोर्स का केंद्रीय समन्वयकरण प्राधिकरण कौन है? तो ऑप्शंस हैं हमारे पास A NITI Aayog, B Ministry of AYUSH, C Ministry of Science and Technology और D National Disaster Management Authority. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option C Ministry of Science and Technology. इसके एक सब्सिडरी डिपार्टमेंट है डीबीटी, उसके द्वारा कोरोना वायरस पर शोध करने और वैक्सीन को विकसित करने के लिए उच्च स्तरीय टास्क फोर्स का गठन किया गया है और जिसको लीड कौन कर रहा है? DBT under Ministry of Science and Technology. तो दोस्तों इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं।
बात करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने वैक्सीन विकसित करने के लिए एक ही हाई लेवल टास्क फोर्स गठन किया है, क्योंकि पूरे देश भर में हालात बहुत ही नाजुक हैं और केसों की संख्या सत्रह हज़ार से अधिक इन्फेक्टेड पर्सनस हैं अपने भारत में। तो इसी को देखते हुए हाई लेवल टास्क फोर्स का गठन किया गया है और इस हाई लेवल टास्क फोर्स को को चेयर्ड बाय मेंबर नीति आयोग और principal scientific adviser government of India professor K Vijay Raghavan, ये दोनों लोग भी इसमें शामिल हैं। और इस डिपार्टमेंट की बात करें जो इसको लीड करेगा, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी यानी डीबीटी इसको लीड करेगा। और ये दोस्तों किसके अंतर्गत कार्य करता है? Ministry of science and technology के अंतर्गत। बात करें ओवरऑल वर्ल्ड की तो दोस्तों सत्रह क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं इसको लेकर कि यह कैसे वैक्सीन तैयार हो जाए, और इसमें से जो हैं वो पांच ह्यूमन ट्रायल स्टेज में हैं। और अपने भारत की बात करें दोस्तों तो अभी हम प्री क्लिनिकल स्टेज में हैं और भारतीय कंपनियां जिनमें Serum Institute, Zydus Cadila, Bharat Biotech और बायोलॉजिकल ई इस पर कार्य कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से वैक्सीन का डेवलपमेंट किया जाए। तो दोस्तों इसी से संबंधित कुछ ये बातें थीं कि किस तरीके से वैक्सीन का डेवलपमेंट किया जाए, उसी के लिए हाई लेवल टास्क फोर्स का गठन किया गया है। तो इसी के साथ दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन, किसने चुंबकीय रैंडम एक्सेस मेमोरी का विकास किया है जो मौजूदा ऊर्जा भंडारण तकनीकों की तुलना में अधिक जानकारी संग्रहित करने में अधिक तेज, अधिक ऊर्जा कुशल और सक्षम है? हमारे पास ऑप्शंस हैं A IIT Mandi, B IIT Guwahati, C IISc Bangalore और डी सीएसआईआर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option A IIT Mandi. IIT Mandi के रिसर्चर्स के द्वारा मैग्नेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी का विकास किया गया है, जो अभी तक जो उन्हें हम इस्तेमाल करते हैं random access memory semiconductor chips, उनसे ज़्यादा ये कहीं अधिक दक्ष हैं, यानी अधिक कार्यकुशल हैं और इफ़िशिएंट हैं। तो दोस्तों इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। बात करते हैं आईआईटी मंडी की, जिन्होंने इस मैग्नेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी को डेवलप किया है। ये पहले से ज़्यादा फास्टर है, मोर इफ़िशिएंट है एंड कैपेबल है किसके स्टोरिंग मोर इन्फॉर्मेशन, छोटे से ही वॉल्यूम में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन स्टोर कर सकती है। और ये किस टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है? Spin transfer torque nano spintronic spintronic device है, जो हमें पावर सप्लाई के इंटरप्शंस के कारण हुए डेटा लॉस में या डेटा लॉस से हमें बचाती है।
दोस्तों, ये नेक्स्ट जनरेशन कंप्यूटर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। स्मार्टफोन्स हों या फिर अदर गैजेट्स हों, उनको अधिक दक्ष बनाएगी। और इस टेक्नोलॉजी के तहत हम इस्तेमाल करते हैं स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का, ताकि वो ट्रांसमिट और प्रोसेस कर सकें इंफॉर्मेशन को। और अगर इसके बात करते हैं, इससे संबंधित एक और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है S T T M R A M. आने वाले क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है इसकी फुल फॉर्म। तो दोस्तों, इसकी फुल फॉर्म है spin transfer torque magnetic random access memory. ये किसके प्लेस पर लाई गई है? सेमीकंडक्टर जो रैम है उनके स्थान पर अब इसको लाया जाएगा। और इसके प्रोडक्शन की बात की जाए तो दोस्तों 2020 के अंत तक इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। तो दोस्तों, तो इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त होता है। और मेरी आप सबसे अपील है, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। और अगर ये हमारा वीडियो सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मिलते रहें latest updates top ten current affairs से जुड़े हुए। और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए Top Ten current affairs से रिलेटेड तो कमेंट कीजिएगा। और तब तक के लिए आप अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें और लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। Thank you.